हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपके favourite YouTube channel Newlightneet पे, जहां पर मैं लेकर के आया हूं फिजिक्स फार्मूला सीरीज़। मेरा नाम है अक्षय, जानते तो होंगे ही आप। तो चलिए शुरू करते हैं। इस फिजिक्स फार्मूला सीरीज़ में हम लोग पढ़ने वाले हैं रोटेशन का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फार्मूला, जिससे री neet 2024 में भी क्वेश्चन पूछा गया है, 2015 में भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो उस फार्मूले को हम लोग पहले देखेंगे, कैसे उसका एप्लीकेशन यूज़ करेंगे, कैसे इसको यूज़ करेंगे उस फार्मूले का, यही चीज़ देखना है हमें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। उस क्लास में हम लोग फटाफट देखना है ये जो फार्मूला है I X Y is equal to I C M plus M D square. Guess करिए इस थ्योरम को क्या बोलते हैं? पैरेलल एक्सेस थ्योरम बोलते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं? पैरेलल एक्सेस थ्योरम बोलते हैं। अब ये क्या होता है पैरेलल एक्सेस थ्योरम, इससे कैसे क्वेश्चन बनेंगे, इस बात को हम लोग जल्द ही समझेंगे। देखते हैं कैसे करते हैं। मान लीजिए कि ये कोई एक रिजिड बॉडी है, ये क्या है बच्चों बच्चों एक एक रिजिड बॉडी है, ठीक है। और ये एक एक्सेस ऑफ रोटेशन वाली लाइन गई है जो कि इसके सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है। बच्चा कहां से पास हो रही है? सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है। और अगर इस सेंटर ऑफ मास से पास होने वाली एक्सेस ऑफ रोटेशन के अबाउट अगर हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर हमको पता है, तो इसी एक्सेस ऑफ रोटेशन के पैरेलल में अगर हमने कोई दूसरी एक्सेस ऑफ रोटेशन वाली लाइन खींची तो इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने का सिंपल सा फार्मूला होता है I is equal to I C M plus M D square. ये सिंपल सा बच्चा फार्मूला होता है, ठीक है। जहां पर D क्या होता है, दोनों पैरेलल एक्सेस के बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है बेटा, ठीक है। आईसीएम क्या होता है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया किस एक्सेस के अबाउट, अगर वो सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है तो, तो इसके अबाउट अगर निकालना है तो इस फार्मूले का यूज करेंगे। अब इस फार्मूले का यूज करके कैसे यूज करेंगे पहले उस चीज को समझेंगे, तभी हम न्यूमेरिकल पे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या किया, मान लीजिए हमारे पास एक डिस्क है। क्या है हमारे पास? एक डिस्क, ठीक है। ये एक बेहतरीन से मैंने बनाया डिस्क, ठीक ठीक। इस डिस्क की रेडियस एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए है आर, ठीक है। ये हो गई इसकी रेडियस, कितनी है बच्चों? आर, ओके. और इसका मास मान लीजिए कितना है, एम है, ठीक। हमने कहा कि क्या हमें इसके सेंटर ऑफ मास से जाने वाली लाइन के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है? हाँ सर, निकाल सकते हैं, इसमें कोई खास बात नहीं है, आराम से निकाला जा सकता है क्योंकि ये डिस्क है। तो कैसे निकालेंगे सर इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया? तो सिंपल सी बात है, जैसे कि मान लीजिए ये सेंटर ऑफ मास है, तो इसके अबाउट क्या होता है, अगर मैं पूछूं ये लाइन कौन सी गई है, इस प्लेन के परपेंडिकुलर जस्ट गई है। अगर आप इस चीज को देखना चाहते हैं तो थोड़ा सा मैं डायग्राम को इस हिसाब से भी बना सकता हूं, देखिएगा ध्यान से।
ठीक है, जैसे कि ये है, ओके। और जो लाइन गई है उसकी अगर मैं बात करूं तो ये वो लाइन गई हुई है, ठीक, ऐसे, ठीक है। तो ये जो लाइन गई है ये इसके सेंटर ऑफ मास से जा रही है और इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है वो क्या होता है बच्चों, M R square by two होता है। क्या होता है, M R square by two होता है, ठीक है सर। अब अगर हम ये कहें कि मान लीजिए इसी के जस्ट पैरेलल ये होगी पैरेलल लाइन, जस्ट क्या है पैरेलल, इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। ये लाइन कैसी है, अगर मैं इससे समझाने की कोशिश करूं तो अगर सेंटर ऑफ मास लाइन अगर ये है तो इसके जस्ट पैरेलल वाली लाइन ये होगी बेटा, ठीक है। अब ये जो डिस्टेंस होती है वो कितनी होती है, आर होती है, ठीक। तो फार्मूले के हिसाब से I C M plus M D square. तो अगर इसके अबाउट निकालना है या इस पैरेलल लाइन के अबाउट निकालना है तो सिंपल सा फार्मूला क्या होता है, I is equal to I C M plus M D square होता है, ठीक है। अब आई सी एम है कितना बेटा, सिंपल सी बात है sir, M R square by two है और डी कितना है, आर है, तो आर स्क्वायर हो गया। तो अब इसका आंसर क्या आ जाएगा, three M R square by two. क्या आ गया बेटा, three M R square by two, simple सा, ठीक है। हमें कैसा भी दिया होगा, चलो एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए इस डिस्क की जगह मान लीजिए एक सर्किल है या एक रिंग है। इस रिंग के अबाउट अगर मैं ये कहूं कि आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताएं जो कि इसके सेंटर ऑफ मास से पास होता है, तो सर कहेंगे सर बड़ा आसान है, क्या होता है sir, sir M R square होता है। बोले ठीक है। अब अगर हम ये कहें कि इसी के जस्ट पैरेलल एक लाइन गई है कुछ ऐसे, ठीक, ये पैरेलल लाइन गई है। अब इसके अबाउट अगर निकालना है तो अगर ये रेडियस आर थी तो ये भी क्या होगा, आर होगा। अब इसके अबाउट अगर निकालना है, सिंपल सा फॉर्मूला लगाया I C M plus M D square का। अब आई सी एम कितना है, M R square, then M R square, तो आंसर आपका कितना आ जाएगा, टू एम आर स्क्वायर आ गया बेटा। कितना आ गया, टू एम आर स्क्वायर आ गया, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन है पैरेलल एक्सेस थ्योरम का। किसका है बोले बेटे, पैरेलल एक्सेस थ्योरम का ये एक छोटा सा एप्लीकेशन है। अब इस एप्लीकेशन पर कैसे क्वेश्चन, कैसे अच्छे क्वेश्चन बन सकते हैं, इनके बारे में हम समझते हैं, ठीक है। उसके लिए हम आपके लिए क्वेश्चन लेकर के आए, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। अगर ये क्वेश्चन अगर आप करते हैं तो आपको काफी थ्योरी जो है वो समझ में भी आ जाएगी, कुछ नया सीखने को भी मिलेगा। अब हम इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे समझते हैं। पहले क्वेश्चन है क्या, from a disc of radius R and mass M, a circular hole of diameter R, diameter कितनी बेटा आर है, whose rim passes through the center is cut. What is the moment of inertia of the Remaining part of the disc about the perpendicular axis passing through the centre. ठीक है, अब ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें पैरेलल एक्सिस थ्योरम का यूज भी हो जाएगा और जो आपका बहुत ही ऐसा केस है कैविटी का केस जिससे बच्चे सबसे ज्यादा डरते हैं, उस केस को भी हम समझेंगे और कैसे इसको सॉल्व किया जाता है उसके बारे में समझेंगे। ठीक है, तो केस ये है कि मान लीजिए एक डिस्क है हमारे पास और उस डिस्क से हमने एक कैविटी के तौर पर एक डिस्क और निकाल ली है और रिमेनिंग पार्ट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछा गया है। तो उसको करने का क्या तरीका होता है बच्चों, वो हम यहाँ पर समझने वाले हैं। ठीक है, उसको समझाने के लिए मैं आपके सामने डायग्राम लेकर के आया हूं, देखिएगा सामने स्क्रीन पर देखिए कि ये एक डिस्क है। पहले जो पूछा गया है मैं उसकी बात कर लेता हूं कि मान लीजिए कि ये डिस्क है और इस डिस्क से ये कैविटी जो है वो बाहर निकाली गई है जिसकी डायमीटर आर है, तो रेडियस आर बाई टू होगी, तो ऑब्वियस सी बात है यहां से निकलेगी। और इस रिमेनिंग पार्ट का जो है बच्चों मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमें निकालना है। इस रिमेनिंग पार्ट का क्या निकालना है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो है इस रिमेनिंग पार्ट का हमें निकालना है। ठीक है, अब इस रिमेनिंग पार्ट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे निकाला जाए, तो देखो बेटा इसका तरीका होता है, इसका एक सिंपल सा फार्मूला होता है कि अगर रिमेनिंग पार्ट का अगर आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है तो उसके लिए पहले कंप्लीट वाले का निकालें, सेम एक्सिस से जहां से निकालना है आपको, और माइनस कर दे जो रिमूव वाला होता है अबाउट सेम एक्सिस, उससे रिमूव कर दे और आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, कैसे करेंगे, तो सबसे पहले हमने क्या किया, मान लीजिए ये पूरा कंप्लीट है तो कंप्लीट वाले का हम निकालने वाले हैं। किसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे, आई थिंक इसी के अबाउट निकालेंगे क्योंकि इसी के अबाउट पूछा गया। तो इसके अबाउट अगर मैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करता हूं तो ये सेंटर ऑफ मास से ही जा रहा है बेटा, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, डिस्क है तो M R square by two हो जाता है। एकदम क्लियर हो गई बात। तो ये कंप्लीट वाले का तो ये है, लेकिन जब हम रिमेनिंग पार्ट की बात करते हैं, ये जो रिमेनिंग पार्ट हमने निकाला हुआ है तो पहले उसके लिए भी निकालना चाहिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया। लेकिन जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आप निकाल रहे हैं किसके अबाउट, उस सेम एक्सिस के अबाउट निकालना है जहां से हमने कंप्लीट वाले का निकाला। मतलब कंप्लीट वाले का सेंटर पर निकाला, कंप्लीट वाले का सेंटर पर निकाला, तो जो रिमेनिंग वाला है उसका सेंटर पर नहीं, सेंटर से आर बाई टू डिस्टेंस पर यहां पर निकालेंगे। कैसे, मान लीजिए ये रिमेनिंग पार्ट है जिसकी रेडियस आर बाई टू है, डायमीटर आर है, इसका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेंटर में नहीं निकालना है, इसके यहां से आर बाई टू डिस्टेंस जो ओ पॉइंट पड़ेगा वहां से निकालना है आपको। मेरी बात एकदम क्लियर है? मेरे कहने का मतलब अगर हमें इसका, इस रिमेनिंग कैविटी का निकालना है तो बच्चों यहां से निकालना पड़ेगा, इसका इस एक्सिस के ऊपर निकालना पड़ेगा। समझ गए? बच्चे गलती क्या करते हैं, उसी के अबाउट निकाल देते हैं, आंसर गलत हो जाता है। नहीं, रिमेनिंग पार्ट का जो आप निकालेंगे, जो कैविटी का आप निकालने वाले हैं, उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आप वही उसी एक्सिस पर निकालेंगे जिस एक्सिस पर आपने कंप्लीट वाले का निकाला है। तो ये गलती ना हो, ये बात ध्यान रखनी है आपको। दूसरी गलती बच्चे कहां करते हैं, दूसरी बच्चे गलती ये करते हैं कि इसका मास क्या रखा जाए।
भाई अगर आपने कैविटी कर दी है तो ऑब्वियस सी बात है इसका जो मास होगा इससे तो कुछ और होगा, हमारे हिसाब से यही है। तो इसका मास हमें निकालना पड़ेगा। मान लीजिए इसका मास है एम डैश, क्या है बोलो बेटे, मान लीजिए एम डैश का मास है, तो पहले हमें इसका मास निकालना पड़ेगा। चलो वो तो निकाल लेंगे, एम डैश कैसे निकालें चलो एक बार देख लेते हैं, ठीक है। कैसे निकालेंगे भैया, तो यहाँ पर सिंपल सा यूनिटरी मेथड का यूज कर सकते हैं। सर यूनिटरी मेथड कैसे यूज करेंगे, बड़ा आसान है। एक बात बताओ, इस पूरे की जब हम बात करते हैं तो हम कहेंगे सर इतनी एरिया में इतना मास है। क्या बोलेंगे हम सर, इतनी एरिया में कितना मास है, इतनी एरिया में सर एम मास है सर। बोले ठीक है, ठीक है। तो वन यूनिट एरिया में कितना मास होगा sir, M upon pi R square होगा सर। बोले ठीक है जी। तो इसकी एरिया में कितना मास होगा सर, तो इसके एरिया मतलब क्या हो गया, पाई आर बाई टू का होल स्क्वायर पे कितना मास होगा उसी को एम डैश बोल ले बेटा। कितना मास होगा भाई, एक यूनिट में इतना मास है तो इतने में कितना मास होगा, multiply by pi R by two का होल स्क्वायर हो गया, हो गया। तो ये क्या आ जाएगा भैया, अब ये जो एम डैश आएगा कितना आ जाएगा, एम बाई फोर, मतलब पूरे का वन फोर्थ आ जाएगा बेटा। क्या आ जाएगा, पूरे का वन फोर्थ। सिंपल सा यूनिटरी मेथड हमने लगाया यहां पर कि इतने एरिया में अगर इतना मास है तो वन यूनिट में इतना मास होगा, तो इतनी एरिया में एम बाई फोर मास हो जाएगा। सिंपल सा यूनिटरी मेथड है भैया। अगर आपको यूनिटरी मेथड में दिक्कत होती है तो सिंपल सा आप डेंसिटी का यूज भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे डेंसिटी का यूज, देखते हैं इस चीज को कि मान लीजिए अगर मैं बात करूं सरफेस डेंसिटी की तो फार्मूला होता है mass upon area, that is four, that is pi R square, अगर डिस्क है यहां पर तो। तो रिमेनिंग वाले के मास की बात करोगे तो उसका एरिया लिख देंगे यहां पर, क्योंकि डेंसिटी तो सेम रहेगी, तो आर बाई टू का होल स्क्वायर। तो यहां से जो एम डैश आएगा वो बच्चा क्या आ जाएगा, एम बाई फोर आ जाएगा, ठीक है। तो आप इससे भी कर सकते हैं, है ना। तो बच्चों यहां पर मास कितना आ गया हमारा, एम बाई फोर आ गया। तो ये जो रिमूविंग पार्टिकल है, जो हमारा कैविटी था, उसका मास कितना आ गया बेटा, एम बाई फोर आ गया, ठीक है। अब हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस ओ के अबाउट निकालना चाहिए। तो इस ओ के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, अब यहां पर पैरेलल एक्सिस थ्योरम का यूज हो जाएगा। कैसे यूज होगा, देखो बेटा हमें पता है कि इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है डिस्क का वो M R square by two होता है, ठीक है। लेकिन मास कितना है बेटा, एम बाई फोर, ठीक है, और रेडियस कितनी है बेटा, आर बाई टू, उसका क्या कर देंगे हम लोग, स्क्वायर। तो ये हो गया तुम्हारा आईसीएम।
ठीक sir, plus M D square, लेकिन मास है कितना, एम बाई फोर, और डी कितना है, यहां से लेकर यहां तक डिस्टेंस, मतलब आर बाई टू का होल स्क्वायर। ठीक है बेटा, तो इस ओ के अबाउट, इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमारा कुछ इस तरीके से आ जाएगा। कितना आएगा देखते हैं जरा, तो इसका अबाउट कितना आ जाएगा, I naught is equal to, देखिए ध्यान से, एम आर स्क्वायर बाई सोलह, और ये आ जाएगा हमारा एम आर स्क्वायर बाई सोलह, ये भी आ जाएगा हमारा, क्योंकि मास हमारा ये था। अच्छा बाई टू भी तो था यहाँ पर, वन बाई टू है ना, तो वन बाई टू मतलब टू यहां भी हो जाएगा। तो अब ये कितना हो जाएगा भाई, M R square by two, तो एम हो गया एम बाई फोर, आर हो गया R by two divide by one by two, ये हो गया आईसीएम वाला, और ये जो है प्लस एम डी स्क्वायर वाला हो गया, एम ये हो गया तुम्हारा डी स्क्वायर वाला हो गया। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा अगर सॉल्व करें तो बड़ा एलसीएम कितना आ जाएगा, थर्टी टू आ जाएगा, दो और एक तीन हो जाएगा, तो ये हो गया three M R square by thirty two, three M R square by thirty two. तो ये रिमेनिंग वाले का आ गया, ये किसका आया था, कंप्लीट वाले का वैल्यू पुट कर देते हैं। कंप्लीट वाले कितना है, ध्यान से देखें तो कंप्लीट वाले का है M R square by two minus का three M R square by thirty two. तो यहां से नीचे क्या हो जाएगा, थर्टी टू, सोलह, सोलह में से तीन गया, थर्टीन एम आर स्क्वायर, ये रिमेनिंग वाले का आ जाएगा भैया, एकदम क्लियर। तो आंसर क्या आ गया, thirteen M R square by thirty two, एकदम क्लियर है। तो आपको क्या रखना, अगर कैविटी वाला क्वेश्चन आता है तो रिमेनिंग वाले को निकालने के लिए पहले क्या करोगे, कंप्लीट वाले को निकालोगे भैया, बोले हाँ सर कंप्लीट वाले को तुरंत आ जाएगा, फिर रिमेनिंग वाले को निकालोगे लेकिन सेम एक्सेस में, तो ये रिमेनिंग वाला है, ये इसकी सेम एक्सेस हो गई है, एकदम क्लियर मेरी बात। यहां पर radius R by two according to question, यहां पर मास आपको निकालना पड़ेगा, या तो आप यूनिटरी मेथड लगा दें या तो आप डेंसिटी का फॉर्मूला यूज करके भी कर सकते हैं। तो मास इसका जो आया एम बाई फोर आ गया है। अब इसके अबाउट निकालने के लिए पैरेलल एक्सेस थ्योरम का यूज किया, कैसे किया भैया, सबसे पहले एलसीएम निकाला प्लस एम डी स्क्वायर का फॉर्मूला लगाया। अब आईसीएम क्या होता है डिस्क के लिए, M R square by two, तो यहां पर हो गया एम कितना है, M by four, R radius कितनी है, आर बाई टू का square divide by one by two plus M D square, M कितना है एम बाई फोर, डी कितना है आर बाई टू, उसका भी स्क्वायर कर दिया, थोड़ा सा सॉल्व किया, आ गया three M R square by thirty two. तो ये सेम एक्सिस का अबाउट आ गया, ठीक, रिमेनिंग का आ गया, ये कंप्लीट का आ गया, हाँ ठीक, फॉर्मूला लगाया कंप्लीट माइनस रिमूव पार्ट वाले का वैल्यू पुट किया, आंसर निकाल दिया thirteen M R square by thirty two. तो कौन सा पार्ट इसका सही हो जाएगा बेटा, Second part is the right answer of this question. I hope आपको समझ में आया होगा। आप इसके अगर धीरा पढ़ाया हो तो थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करके भी देख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। <clears throat> अब उसी फार्मूले पर बच्चा एक और क्वेश्चन है, लेकिन ये क्वेश्चन पिछले की तुलना में बहुत ज़्यादा आसान है, जिसमें बस आपको कॉमन सेंस लगेगा। क्या पूछा जा रहा है? The moment of inertia of a uniform circular disc is maximum about an axis perpendicular to the disc and passing through. अच्छा, पूछ रहा है ये ए बी सी डी दी गई है, उसके परपेंडिकुलर एक्सेस और प्लेन के भी परपेंडिकुलर है, कहां पर मैक्सिमम होगा? अरे सर कैसे बताएं? देखिए बड़ा आसान है। अगर मैं आपसे ये कहूं कि इस लाइन के अबाउट क्या है, तो बोलोगे सर अगर ये डिस्क है, ये क्या है भैया? डिस्क। तो अगर ये डिस्क होता है तो इस ए के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया तो M R square by two ही रहेगा। बोले हाँ गुरुजी, क्योंकि ये सेंटर ऑफ मास से जा रहा है और ये जा कहां से रहा है? सेंटर ऑफ मास से। लेकिन जब हम बात डी और सी की करते हैं, तब डी हो या फिर सी हो, उसमें M R square by two के साथ साथ भाई आईसीएम पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगेगी। आपको उसके लिए पहले आईसीएम लिखना पड़ेगा और इस फार्मूले का यूज करना पड़ेगा, जहां पर डी क्या है, इनके बीच की डिस्टेंस होगी, ये इनके बीच की डिस्टेंस कुछ और होगी। मेरी बात समझ आ रही है? तो आईसी और आईडी की अगर बात करें तो ये लगभग ये सेम डिस्टेंस पर है, तो मान लो डी पर है, तो इसका क्या निकल के आएगा, आईसी हो या फिर आईडी हो, लगभग सेम निकल के आ जाएगा M R square by two M D square. तो ये तो तय है कि ये आईसीएम से तो ज्यादा निकल के आ गया, ठीक है, लेकिन क्या बी का भी ज्यादा निकल के आएगा? अब हमें यहां साफ दिख रहा है कि ए से बी तक की जो डिस्टेंस है वो उसके रेडियस के बराबर है। तो अगर हम बी के अकॉर्डिंग अगर निकालते हैं तो पहले आईसीएम लिखेंगे, फिर प्लस एम आर स्क्वायर लिखना पड़ जाएगा हमको, जो कि आंसर क्या आ जाएगा, M R square by two plus M R square, मतलब three M R square by two. लेकिन आप ये कह सकते हैं कि इन सबसे तो ज्यादा ही आएगा, क्योंकि डी की जो भी वैल्यू होगी वो तो आर से कम होगी। तो इसका मतलब यहां पर कॉमन सेंस लगाएं तो बी के अबाउट सबसे ज्यादा होगा, उससे कम आईसी, और अगर सी और डी के बीच की डिस्टेंस सेम है तो दोनों बराबर होंगे, और सबसे कम कहां पर होगा, इसके सेंटर पर, मतलब ए पर होगा। अब क्वेश्चन में मैक्सिमम पूछा गया था तो इसका मैक्सिमम है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी। अगर मिनिमम पूछ दे तो आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा बेटा। भैया क्या हो जाएगा, ए, ठीक है। तो ये एक फेमस फॉर्मूला था जिस पर आपको क्वेश्चन मिल सकता है इस बार भी, इसलिए हमने इसका यूज किया, ठीक है। तो ये थी हमारी पैरेलल एक्सिस थ्योरम, जिस पर आधारित हमने दो अच्छे क्वेश्चन बताए हैं। एक तो बहुत शानदार था जिसमें आपको एक जो बच्चों के अंदर रहता है कि हम ये कैविटी वाले क्वेश्चन को कैसे करते हैं, तो उसके बेसिक फार्मूले से इसको सॉल्व करने की कोशिश करी है। I hope आपको समझ में आया होगा। चलिए एक फार्मूला और देखेंगे बच्चा। अब ये फार्मूला है काइनेटिक एनर्जी का, किस केस में, ट्रांसलेशनल रोटेशनल दोनों।
ये कब आता है? ये तब आता है जब रोलिंग होती है। क्या होती है? रोलिंग। रोलिंग मोशन में क्या होता है बेटा? बंदा अगर बॉडी की बात करें तो वो आगे भी जा रही है और साथ में रोटेट भी हो रही है, उसे हम लोग बोलते हैं भाई रोलिंग मोशन। इसका मतलब उसमें translational kinetic energy half M V square plus rotational kinetic energy half I omega square दोनों होगा। तो अगर कोई बॉडी रोल करते हुए आगे जाती है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी उससे तो ज्यादा होती है। किससे? अगर हम बात करें तो नॉर्मल सिर्फ सीधे सीधे चले चले जा रही है, मतलब सिर्फ उसमें ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी उससे तो थोड़ी ज्यादा ही होती है, ठीक है। तो वो अच्छा आया किसके सन में था? 2018 2019 में ये चीज आई हुई है। तो रोलिंग मोशन को इसलिए इसे जरूर पढ़ना चाहिए, इस चीज को भी बड़ा आसान है, लोग इसे टफ मानते हैं, मैं कहूंगा बड़ा आसान, कितना बहुत ज्यादा आसान है। बस कैसे याद रखना है, अगर मैं कहूं कि मेरे को काइनेटिक एनर्जी टोटल लिखनी है कि उसमें ट्रांसलेशनल भी है और उसमें, अ, कहने का मतलब रोटेशनल भी है, कैसे लिखोगे भाई? ट्रांसलेशनल का formula half M V square होता है, सबको रटा है, बच्चे बच्चे को रटा है। रोटेशनल में याद करने में दिक्कत है तो मैं याद करवा देते हैं। कैसे याद करेंगे सर? सर यहां पर जो मास है रोटेशन में मास की जगह कौन लेता है? मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो मास की जगह किसको छाप दिया हमने? आई। रोटेशन में वेलोसिटी की जगह कौन लेता है? एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा। तो v की जगह छाप दिया हमने ओमेगा। ये याद करने का तरीका है, ये कोई डेरिवेशन नहीं है, ये एक, एक याद करने का तरीका है, ठीक है। तो then half M V square plus half I omega square, ये फार्मूला होता है। और इस फार्मूले को कैसे हम मॉडिफाई करके क्वेश्चन को आसान करेंगे, कैसे सब कुछ करेंगे, ये हम आपको सिखाएंगे। सबसे पहले ये जो फार्मूला है टोटल काइनेटिक एनर्जी का, इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं, ठीक है। उसके लिए हम आपसे एक फार्मूला बताएंगे, I is equal to एक होता है एम के स्क्वायर, जहां पर के क्या होता है? रेडियस ऑफ जायरेशन। क्या होता है बच्चा? रेडियस ऑफ जायरेशन भी होता है। हम इसका यूज करने वाले हैं, कैसे यूज करेंगे देखिए ध्यान से। अगर हम कहें कि हाफ एम वी स्क्वायर रखा, ठीक है गुरुजी, लेकिन क्या हम आई की जगह एम के स्क्वायर लिख दे तो कुछ भला होगा? हम देखते हैं सर भला होता है कि नहीं होता है। सर कैसे देखेंगे, एक काम करते हैं, क्या सर, आर स्क्वायर से नीचे करा और आर स्क्वायर से ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया। अरे सर इससे क्या फायदा होगा? ध्यान से देखें अगर आप, तो ये ओमेगा आर का होल स्क्वायर है। अगर आपने बचपन में फार्मूला पढ़ा है, v बराबर होता है आर ओमेगा, तो v स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर होता है। इसका मतलब इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, बोलो भैया, half M V square plus half M V square K square by R square. अब यहां से अगर हम half M V square common ले लें तो बचेगा half K square plus R square. तो ये तो फार्मूला होता ही था, लेकिन टोटल काइनेटिक एनर्जी जिसमें रोटेशनल और ट्रांसलेशनल दोनों होती है, उसका फॉर्मूला हम ये भी यूज कर सकते हैं। इसे शॉर्टकट बनेगा, कैसे बनेगा हम आपको सिखाएंगे। ये क्या है, half M V square one plus K square by R square. अगर ये जनरल फार्मूला अगर आपको याद है तो आप हमारा यकीन करिए क्वेश्चन में ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन एक बात ध्यान रखना है, यहां पर के स्क्वायर और आर स्क्वायर का यूज करना अगर आपको आता है तो काम बन जाएगा। मतलब आपको रेडियस ऑफ जायरेशन और आर के बीच में अगर रिलेशन पता है हर बॉडी के लिए तो आप कर सकते हैं। वो भी हम आपको सिखाते हैं कि कैसे जल्दी निकाला जाता है, एक क्वेश्चन के थ्रू समझाएंगे। तो चलिए इस क्वेश्चन, इस फॉर्मूले से, से रिलेटेड एक क्वेश्चन हम आपके सामने रखते हैं, जरा देखिएगा ध्यान से, देखिएगा ध्यान से। अब एक क्वेश्चन पूछा गया, सबसे पहले क्वेश्चन है, a solid sphere is, a solid sphere is in rolling motion. अच्छा भैया, एक सॉलिड स्फीयर है वो रोल करता हुआ आगे जा रहा है, जाने दो। In rolling motion a body possesses translational kinetic energy. हाँ भैया, रोलिंग है तो ट्रांसलेशनल होगी होगी, एंड रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी, हाँ भैया के आर भी होगी, अभी तो बताया। तो आपको बताना है कि के टी और के टी प्लस के आर में क्या रेशियो होता है। क्या बताना है सर, पहले देख लेते हैं। Translational kinetic energy divide by translational plus rotational kinetic energy, इसको हमें रेशियो बताना है, बता लेंगे। अब अगर आपने थोड़ा दिमाग लगाया, सर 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 मैं बताता हूं, सबसे पहली चीज अगर आपको फार्मूला याद है तो क्वेश्चन जल्दी होगा। क्या फार्मूला है सर? ट्रांसलेशनल का होता है हाफ एम वी स्क्वायर, हाँ सर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन टोटल जो होता है ट्रांसलेशनल प्लस रोटेशनल, उसका अभी हमने फार्मूला डिराइव करा है, क्या होता है, half M V square one plus K square by R square. ले भाई फार्मूला बन गया, बन गया फार्मूला। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर ये याद रखो, कैसे याद रखोगे सर? जो टोटल काइनेटिक एनर्जी होती है रोटेशन की, वो translational kinetic energy multiply by one plus K square by R square, खत्म हो गई बात। तो अब जो भी तुम्हारा आंसर आएगा वो इससे निकाल लेंगे, ठीक। अब सवाल ये उठता है कि के स्क्वायर बाई आर स्क्वायर कैसे आएगा? सर बड़ा आसान, बात यहां किसकी की गई है? सॉलिड स्फीयर की। चलिए भैया देखिए, अगर आपको थोड़ा बहुत भी याद है तो सॉलिड स्फीयर का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है वो होता है two by five M R square होता है। बोले हाँ गुरुजी। और आई को moment of radius of gyration के टर्म में लिखें तो उसको लिख सकते हैं हम लोग एम के स्क्वायर। बोले हाँ गुरुजी, two by five M R square, M से एम कैंसिल हो गया तो के स्क्वायर बाई आर स्क्वायर की जो वैल्यू आ गई वो आ गई टू बाई फाइव, खत्म। ऐसे सबकी निकाल लो। मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर मान लो सॉलिड सिलेंडर, सॉलिड स्फीयर की जगह सॉलिड सिलेंडर होता तब भी निकाल लेते, यहां पर M R square by two कर देते, आंसर आता वन बाई टू।
सॉलिड सिलेंडर की जगह मान लीजिए, अ, रिंग होता तो एम आर स्क्वायर कर देते, वैल्यू आ जाती वन। मेरे कहने का मतलब कि आप फार्मूले को ये टर्म अगर याद रखते हैं तो क्वेश्चन जल्दी हो जाएगा। समझ गए? चलिए वैल्यू पुट करते हैं। One upon one plus two by five ऊपर चला गया तो five by seven is the right answer of this question. कौन सा पार्ट सही है? Five by seven. सीखेंगे यहां से कि क्वेश्चन को कैसे हम जल्दी कर सकते हैं रोलिंग मोशन में, जो कि बच्चे डरते हैं उससे कि नहीं सर हमें डर लगता है रोलिंग रोलिंग क्या होता है, दोनों चीजें आ रही हैं। अब हो गया, अब हमारे लिए आसान है। Half M V square plus multiply by one plus K square by R square, simple formula, काम खत्म। K square by R square के रिलेशन हमेशा इस तरीके से निकाल लेंगे। मोमेंट ऑफ इनर्शिया लिखिए, बराबर एम के स्क्वायर कर दीजिए, के स्क्वायर बाई आर स्क्वायर का रेशियो फटाक से निकल आएगा। ठीक है, समझ में आया है तो अगला क्वेश्चन करेंगे बच्चा हम लोग। अब देखिए ये क्वेश्चन कितना शानदार क्वेश्चन है। A solid cylinder of mass m and radius r roll down an inclined plane of height h without slipping. बिना किसी स्लिप के ये भाई साहब आ रहा है। The speed of center of mass when it reaches the bottom क्या होगा? बड़ा आसान, कैसे करेंगे सर? देखो बेटा, <clears throat> एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए कि ये एक इंक्लाइन प्लेन है। बोले हाँ गुरुजी। अब हम सिलेंडर को बना रहे हैं टू डी डायग्राम, मतलब ऐसा ना है कि सिलेंडर ये ऐसे रखा हुआ, सर ये तो सर्किल है, सर ये तो रिंग है। अरे नहीं भैया, रिंग नहीं है, सॉलिड सिलेंडर है। और इसको कैसे समझेंगे आप ये कर सकते हैं, देखिएगा ध्यान से, देखिए जैसे ये सॉलिड सिलेंडर है, सर ये कैसे सिलेंडर रखा, सर भैया सिलेंडर को हमने ऐसे रख दिया, आप ऐसे इमेजिन कर सकते हैं जैसे ये सिलेंडर ऐसे रखा हुआ है। अब ये ऐसे लुढ़कते हुए लुढ़कते लुढ़कते नीचे आने वाला है। ठीक है, एक इंक्लाइन प्लेन थी और जैसे ये हमारा मान लीजिए सॉलिड सिलेंडर है, तो ये जो है ऐसे रोल करते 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 नीचे आने वाला है। तो मैंने इसका टू डी डायग्राम यहां बना दिया, समझ गए भैया? अब देखिए ध्यान से, अब हम क्या करेंगे कि मान लीजिए इसकी हाइट, मानना नहीं क्वेश्चन में दिया भी गया, ये हाइट है जो एच है, ठीक है, ये अगर यहां से यहां पर आता है, यहां पर आया मान लीजिए, यहां पर आते ही <clears throat> देखेंगे, ठीक, यहां पर मान लीजिए आ गया। जब ये यहां पर आएगा तब यहां पर वेलोसिटी क्वेश्चन में पूछी गई है। तो सिंपल सी बात है यार, अगर आपको थोड़ा बहुत भी याद है कि मान लो ये रोलिंग ना करता, ऐसे आ जाता, रोल करते ना सीधे ऐसे चला आता, तो वेलोसिटी निकालना बेहद आसान। हम क्या करते थे भाई, ऊपर से नीचे आ रहा है तो decrease in potential energy is equal to increase in potential energy कर देते, हमारा आंसर आ जाता। तो यार एनर्जी का कॉन्सेप्ट तो यहां पर भी होगा ना, रोलिंग होने की वजह से एनर्जी के इस कॉन्सेप्ट को चेंज नहीं किया जा सकता। सिंपल सी बात है, क्या कहेंगे sir, Decrease in potential energy is equal to increase in kinetic energy. ठीक, अब पोटेंशियल डिक्रीज कितनी हो रही है? अगर मास m है तो mgh हो जाएगा। क्या हो जाएगा बोलो बच्चे? Mgh। ठीक, अब इंक्रीज इन काइनेटिक एनर्जी है, मतलब जब ये यहां से यहां पर आएगा, अगर रोलिंग ना होती तो हाफ एम वी स्क्वायर लिख करके आगे बढ़ जाते, लेकिन ये रोल करते हुए आगे आ रहा है, इसका मतलब यहां पर ट्रांसलेशनल के साथ साथ रोलिंग भी होगा। तो टोटल एनर्जी यहां पर हमें लिखनी चाहिए। तो अगर हम यहां पर टोटल एनर्जी लिखेंगे तो बेटा अभी हमने फार्मूला सिखाया है half M V square bracket के अंदर one plus K square plus R square. ठीक है, तो एम से एम कैंसिल हो गया, हमें यहां पर चाहिए वी, तो मैं थोड़ा सा यहां पर लिख देता हूं। तो v is equal to under root के अंदर two G H upon one plus K square by R square. अब ये जनरल फार्मूला हो गया। अब चाहे यहां पर सिलेंडर हो, चाहे रिंग हो, चाहे स्फीयर हो, चाहे हॉलो स्फीयर हो, इवन कोई, बस ठीक है, ये चार ही तो लुढ़कते हुए आएंगे, हम सब कर लेंगे। अब हमें सिर्फ के स्क्वायर और आर स्क्वायर चाहिए। फिर से देखते हैं कैसे निकालते हैं। अगर बात करें सॉलिड सिलेंडर के केस में, तो सॉलिड सिलेंडर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है बेटा वो कितना होता है, M R square by two होता है। और इसी फार्मूले को एम के स्क्वायर के हिसाब से भी लिख सकते हैं। तो एम से एम कैंसिल हो गया, के स्क्वायर बाई आर स्क्वायर की जो वैल्यू आ जाएगी वो वन बाई टू आ जाएगी। ठीक, अभी वैल्यू उठा के यहां रख देते हैं। जब आप ये वैल्यू उठा के यहां पर रखेंगे तो ये हो गया two G H one plus half. अब इसे आप सॉल्व करेंगे, तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो बच्चा फार्मूला क्या आ जाएगा, वैल्यू क्या आ जाएगी, four G H by three. कौन सा पार्ट सही है? Second part is the right answer of this question. I hope आपको समझ में आया होगा। तो ये एक जनरल फार्मूला हमारा हो गया। अब इसी फार्मूले की मदद से हमें कोई भी शेप की बॉडी दे दे, हम सब में भैया यहां पर वेलोसिटी निकाल देंगे। सिंपल फार्मूला लगाया, decrease in potential energy is equal to increase in kinetic energy. तो टोटल काइनेटिक एनर्जी का इस फार्मूले पर जब क्वेश्चन हमारा आया हुआ था, कब किस किस साल में आया हुआ है, 18-19 में आया है, जिसमें बच्चे बहुत डर गए थे कि यार इतना बड़ा क्वेश्चन कैसे होगा। तो अब हमारे ये क्वेश्चन मिनटों में हो जाएगा या मान लो सेकंडों में हो जाएगा, अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट पता है। तो बच्चों ध्यान रखना है, टोटल काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला अब आप क्या यूज करेंगे, half M V square bracket के अंदर one plus K square plus R square.
ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा आज का सेशन जिसमें हमने रोटेशन के दो बड़े फॉर्मूले जिस पर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उसको हमने डिस्कस किया है। और आई होप आपको ये फार्मूला समझ में आया होगा, कमेंट पे जरूर बताइएगा। ठीक है बच्चों, तो आज क्लास मेरे यहीं तक, नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे तो हम आपको और भी कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूले जिसके इंपॉर्टेंट ट्रिक और कुछ बढ़िया क्वेश्चन के साथ आपको मिलेंगे। साथ ही हमारे इस HOT-SPOT SERIES को आगे कंटिन्यू भी आगे के सर हमारे करेंगे और इसे जरूर देखेंगे। ठीक है बच्चों, तो आज की क्लास यहीं तक। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद भैया।